जोहार, मैं आनंद कुमार और आप देख रहे हैं Jan-Man Ki Baat. लोकसभा चुनाव को लेकर देश भर में हलचल है। 18 जुलाई को विपक्षी दलों ने बेंगलुरु में 26 दलों का गठबंधन बनाया, नाम रखा इंडिया। लेकिन भारतीय जनता पार्टी ने विपक्ष के इस इवेंट को हाईजैक करने की भरपूर कोशिश की और उसी दिन 38 दलों वाले एनडीए की बैठक दिल्ली में रखी गई। हालांकि विपक्षी एकता की इस बैठक को मीडिया में हाईजैक करने की कोशिश ज्यादा सफल नहीं हुई और विपक्षी बैठक को भरपूर कवरेज मिला। लेकिन फिर गोदी मीडिया में नीतीश कुमार के नाराज होने की खबरें चलाई गई और भी बहुत सारी बातें हुई। संदेश देने की कोशिश की गई कि विपक्षी एकता के अंदर खाने सब कुछ सामान्य नहीं है और हो सकता है कि सब कुछ सामान्य नहीं भी हो, क्योंकि विपक्षी दलों और उनके नेताओं के कांग्रेस के साथ अलग-अलग राज्यों में अलग-अलग समीकरण है। इसके चलते एकता बनाकर रखना और खासकर सीटों के बंटवारे में समन्वय बनाने में भारी समस्या भी होगी। लेकिन यहां हम बात करेंगे झारखंड की। झारखंड में विपक्षी एकता में कोई समस्या नहीं है। यहाँ झारखंड मुक्ति मोर्चा, कांग्रेस और आरजेडी का गठबंधन है। विधानसभा चुनाव में झारखंड मुक्ति मोर्चा ज्यादा सीटें लेता है और लोकसभा चुनाव में कांग्रेस बड़ा भाई बन जाती है। यहाँ सीटों के बंटवारे को लेकर भी कोई खास मगजमारी नहीं है। यह भले हो सकता है कि जिन एक दो सीटों पर पिछले चुनाव में कांग्रेस खड़ी थी, आज वहां झारखंड मुक्ति मोर्चा का आधार मजबूत दिखे तो वहां सीटों की अदला बदली हो सकती है, लेकिन कमोबेश पिछले चुनाव जैसा ही समीकरण बना रहेगा, वैसा ही सीटों का बंटवारा होगा। पिछले चुनाव में कांग्रेस ने अपने हिस्से की दो सीटें झारखंड विकास मोर्चा को दे दी थी और खुद सात सीटों पर लड़ी थी। झारखंड मुक्ति मोर्चा छह सीटों पर लड़ा था और आरजेडी को एक सीट मिली थी, पर आरजेडी ने चतरा सीट पर कांग्रेस से दोस्ताना मुकाबला करके अपनी और कांग्रेस दोनों की लुटिया डुबा दी थी। भारतीय जनता पार्टी तेरह सीटों पर लड़ी थी और गिरिडीह सीट उसने आजसू के लिए छोड़ी थी। लेकिन इस बार ऐसे कयास लगाए जा रहे हैं कि आजसू शायद गिरिडीह सीट पर भी न लड़े, क्योंकि गिरिडीह से वर्तमान सांसद चंद्रप्रकाश चौधरी का जीतना मुश्किल बताया जा रहा है, क्योंकि उन्होंने क्षेत्र में समय नहीं दिया है। कार्यकर्ता उनसे नाराज हैं, जनता भी नाराज है और भी बहुत सारी बातें हैं। हो सकता है कि विधानसभा तक आजसू ज्यादा सीटें ले ले और लोकसभा में सीट छोड़ दे। बीजेपी का लक्ष्य झारखंड की सभी चौदह सीटों को जीतना है, लेकिन क्या यह इतना आसान होगा? पिछले दो लोकसभा चुनावों यानी 2014 और 2019 में भारतीय जनता पार्टी और एनडीए ने 12 सीटें जीती हैं। 2014 की मोदी लहर में भी उसने 12 सीटें जीती थी और Jmm को दो सीटें आई थी। कांग्रेस का खाता 2014 में नहीं खुला था और 2019 में भी एनडीए ने 12 सीटें जीती और कांग्रेस और Jmm को एक-एक सीटें मिली।
लेकिन क्या 2024 में भी भाजपा की राह इतनी ही आसान होगी? नरेंद्र मोदी का करिश्मा जो 2014 और 2019 में चला था, क्या 2024 में भी चलेगा? क्या babulal marandi की अगुवाई में भाजपा वही करिश्मा दोबारा दोहरा पाएगी या फिर उसे झटका लगेगा? और सरयू राय की पार्टी भारतीय जनतंत्र मोर्चा और जयराम महतो की पार्टी JBKSS यानी झारखंडी भाषा खतियान संघर्ष समिति, जो पहली बार लोकसभा चुनाव लड़ने के लिए मैदान में उतरेंगे, क्या कोई उलटफेर कर पाएंगे? इन सब पर इस वीडियो में चर्चा करेंगे। लेकिन आगे बढ़ने से पहले एक अनुरोध कि कृपया चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक और शेयर कीजिए और कमेंट करके अपनी प्रतिक्रिया जरूर बताइएगा। तो शुरू करते हैं Jan-Man Ki Baat। कभी झारखंड भाजपा के चाणक्य कहे जाने वाले और फिलहाल जमशेदपुर पूर्वी से निर्दलीय विधायक सरयू राय के संरक्षण वाले भारतीय जनतंत्र मोर्चा ने ऐलान किया है कि वह झारखंड में लोकसभा सीटों पर भी उम्मीदवार खड़े करेगा। फिलहाल 3 सीटों पर उम्मीदवार देने की बात कही जा रही है, लेकिन पार्टी सूत्रों का कहना है कि चुनाव आते आते उम्मीदवारों की संख्या बढ़ भी सकती है। जिन 3 सीटों की चर्चा है उनमें धनबाद, चतरा और पलामू की सीटें शामिल हैं। इन तीनों सीटों पर फिलहाल भारतीय जनता पार्टी का कब्जा है। तो सरयू राय की पार्टी धनबाद, पलामू और चतरा पर ही क्यों फोकस कर रही है, इसको समझते हैं। शुरुआत धनबाद से। धनबाद से पशुपतिनाथ सिंह लगातार 3 बार से सांसद चुने जाते आ रहे हैं, 2009 से जीत रहे हैं। पीएन सिंह उसके पहले 3 बार विधायक भी रहे, झारखंड की सरकार में मंत्री भी रह चुके हैं। सरयू राय से एक समय उनके संबंध काफी अच्छे थे, लेकिन जब से सरयू राय बीजेपी से अलग हुए हैं तब से उनके धनबाद आने जाने को लेकर हर बार यह अटकल लगती है कि सरयू राय भाजपा में लौट सकते हैं और धनबाद से लोकसभा का चुनाव लड़ सकते हैं। अब इन चर्चाओं में कितना दम है या सिर्फ चर्चाएं हैं, यह तो वक्त बताएगा। हालांकि सरयू राय खुद इन खबरों का बार-बार खंडन करते रहे हैं। उनका कहना है कि वे दामोदर बचाओ अभियान के तहत अक्सर धनबाद आते जाते रहते हैं, लेकिन साथ ही उन्होंने कई बार यह बात भी कही कि पशुपतिनाथ सिंह जी की हालत इंद्र जैसी हो गई है और मैं जब भी धनबाद जाता हूं उनका इंद्रासन डोलने लगता है। अप्रैल के महीने में, पिछले अप्रैल में पशुपतिनाथ सिंह ने सरयू राय की इस बात पर उनकी तुलना राजा नहुष से कर डाली थी। क्या है इंद्र और राजा नहुष का किस्सा, इस वीडियो के सबसे आखिरी में ये किस्सा भी सुनाऊंगा, तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा क्योंकि इंद्र और नहुष का किस्सा बहुत रोचक है। वीडियो के अंत में यह किस्सा जरूर सुनिएगा।
तो धनबाद की बात हो गई, अब आते हैं चतरा पर। यहां से सुनील सिंह सांसद हैं। 2014 और 2019 में सुनील सिंह ने लोकसभा का चुनाव चतरा से लड़ा और जीते, लेकिन इस बार सुनील सिंह की राह मुश्किल बताई जा रही है। वैसे उनका टिकट कटने की बात तो 2019 में भी हुई थी, जब क्षेत्र से गायब रहने पर भाजपा के कार्यकर्ताओं ने भी उनका भारी विरोध किया था, लेकिन किसी तरह से सार्वजनिक माफी मांगकर और भाजपा नेतृत्व को मनाकर उन्होंने टिकट हासिल कर लिया और बहुत बड़े अंतर से चुनाव जीत गए। लेकिन इस बार फिर मुश्किल में है। उनकी पार्टी के ही आदिवासी कार्यकर्ताओं, नेताओं ने उनके खिलाफ बगावत का बिगुल फूंक दिया है। यहाँ तक कि उनके गोद लिए गए गांव के लोग उनको मिसिंग बता रहे हैं, गुमशुदा के पोस्टर साट रहे हैं। तो अब लगता नहीं है कि सुनील सिंह को इस बार चतरा से टिकट मिलेगा, और अगर मिलेगा भी तो संभावना है कि उनका चुनाव क्षेत्र बदल दिया जाए। चतरा में वैश्य मतदाताओं की अच्छी खासी संख्या को देखते हुए यह चर्चा भी काफी दिनों से चल रही है कि पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास को इस बार लोकसभा का चुनाव लड़ाया जा सकता है और उनको चतरा से टिकट मिल सकता है। अगर रघुवर दास चतरा से लड़ते हैं तो लाजमी है कि सरयू राय उनको हरवाने के लिए हर कोशिश करेंगे। चतरा से उनका ये भी एक मतलब निकाल सकते हैं। तीसरी सीट है पलामू, जहां भारतीय जनतंत्र मोर्चा ने उम्मीदवार देने की बात कही है। पलामू से बीजेपी के सांसद हैं झारखंड के पूर्व डीजीपी विष्णु दयाल राम। वीडी राम मूलतः बिहार के बक्सर के रहने वाले हैं, भारतीय पुलिस सेवा के अधिकारी रहे हैं। जब झारखंड बिहार से अलग हो रहा था तो कैडर बंटवारे में राम साहब ने झारखंड कैडर को चुना। उसके बाद दो टर्म झारखंड के डीजीपी रहे। सेवा में रहते टीपीसी नामक नक्सली संगठन को पालने पोसने और उसके बाद सीक्रेट सर्विस फंड में घोटाले को लेकर चर्चा में रहे। रिटायरमेंट के बाद बीजेपी ज्वाइन की। 2014 में पहली बार पलामू से सांसद बने और फिलहाल दूसरी बार सांसद हैं। चार लाख सतहत्तर हजार छह सौ साठ वोटों के अंतर से उन्होंने राजद के घूरन राम को हराया था। इंटरेस्टिंग फैक्ट यह भी है कि धनबाद, चतरा और पलामू तीनों ही सीटों पर भाजपा के उम्मीदवार बड़े अंतर से चुनाव जीते थे। झारखंड की 14 लोकसभा सीटों पर सबसे ज्यादा अंतर से जिन्होंने चुनाव जीता था वे धनबाद से पशुपतिनाथ सिंह थे। उन्होंने कांग्रेस के उम्मीदवार क्रिकेटर कीर्ति आजाद को चार लाख छियासी हजार एक सौ चौरानवे वोटों के अंतर से हराया था। चार लाख सतहत्तर हजार छह सौ साठ वोटों के अंतर से पलामू से बीडी राम जीतने के मामले में मार्जिन के हिसाब से तीसरे नंबर पर थे।
और इसके अलावा चतरा से सुनील कुमार सिंह भी कांग्रेस के मनोज कुमार यादव से तीन लाख सतहत्तर हजार आठ सौ इकहत्तर वोटों से चुनाव जीते थे। लेकिन इस बार सरयू राय की पार्टी भारतीय जनतंत्र मोर्चा यहां से उम्मीदवार खड़ा करेगी। इसकी पुष्टि भारतीय जनतंत्र मोर्चा के केंद्रीय अध्यक्ष धर्मेंद्र नाथ तिवारी ने भी की। मुझसे बातचीत में तिवारी जी ने कहा कि इन सीटों पर हमारे पास अच्छे उम्मीदवार हैं और हमारा समर्थक वर्ग भी इन इलाकों में काफी बड़ा है। तो तिवारी जी की बात के अलावा इन तीन सीटों को चुनने के पीछे जहां तक मुझे लगता है कि धनबाद, पलामू और चतरा का रहन सहन और बोलचाल बहुत हद तक बिहार से मेल खाते हैं। धनबाद कोलियरी क्षेत्र है और इसके अंतर्गत आने वाले विधानसभा के क्षेत्र जैसे धनबाद, झरिया, सिंदरी, बाघमारा, बोकारो आदि इलाकों में बहुत बड़ी संख्या में बिहारी और यूपी के लोग रहते हैं। सरयू राय का इस क्षेत्र में अपना ठीक ठाक प्रभाव है। वे पिछले 20 साल से इस इलाके में दामोदर नदी को प्रदूषण मुक्त करने का अभियान चला रहे हैं और इसलिए इस इलाके में उनके कार्यकर्ता, उस दामोदर बचाओ अभियान के सदस्य और उनके चाहने वाले काफी अच्छी खासी तादाद में हैं। पलामू का चयन इसलिए क्योंकि सरयू राय दामोदर बचाओ अभियान के साथ साथ सोन अंचल विकास समिति के नाम से भी एक अभियान चलाते हैं, जिसका उद्देश्य सोन नदी और उसके आसपास के क्षेत्र को प्रदूषण मुक्त रखते हुए उसका विकास करना है। पलामू गढ़वा के इलाके का रहन सहन, बोलचाल, भाषा और संस्कृति बिहार से मेल खाती है, बहुत हद तक बिहार जैसी है। जातीय समीकरण भी वहां का बिहार जैसा है और चतरा के साथ भी कमोबेश यही बात है, क्योंकि चतरा लोकसभा क्षेत्र भी कोलियरी क्षेत्र है और इसका एक बहुत बड़ा इलाका लातेहार जिले में पड़ता है, जो कि पलामू और गढ़वा की संस्कृति से लगभग प्रभावित से लगभग प्रभावित है। इसलिए भारतीय जनतंत्र मोर्चा को उम्मीद है कि वह इन तीन सीटों पर भी कुछ असर डाल पाएगा। सरयू राय भाजपा से ही आए हैं और उनके दल में अगर 100 फीसदी नहीं भी तो कम से कम पचानवे फीसदी लोग भाजपा से ही आए हैं, भाजपा से जुड़े रहे हैं। खुद सरयू राय ने 24 जुलाई को भाजमो के राज्य स्तरीय सम्मेलन में जो कहा वह उनकी राजनीति की धारा को स्पष्ट करता है। उन्होंने कहा कि babulal marandi ने स्थानीय नीति के संबंध में बिहार की तर्ज पर विधानसभा से बिल पारित कर दिया था। इस पर हाईकोर्ट ने रोक लगाई थी। उस फैसले को सर्वोच्च न्यायालय में किसी ने चुनौती नहीं दी, फिर भी आज झारखंड में स्थानीयता और 60-40 का मुद्दा उठाया जा रहा है। उन्होंने कहा कि बाबा साहब अंबेडकर ने संविधान के माध्यम से एसटी और एससी को उनका अधिकार पहले से ही तय कर दिया है। कोई भी राजनीतिक दल उनसे उनका अधिकार नहीं छीन सकता। ईडब्ल्यूएस के माध्यम से भी सवर्णों को 10% आरक्षण मिल रहा है। इन सबको मिलाकर लगभग 60% आरक्षण हो जा रहा है। असली मारामारी 40% में है। 40% को कोई खींचकर बड़ा नहीं कर सकता है।
उन्होंने कहा कि सरकार ने एक तरफ 1932 का खतियान पास कर दिया है, वहीं तरफ नियुक्ति में सभी राज्यों के लिए दरवाजे खोल दिए हैं। यह विरोधाभासी काम सरकार ने किया है, जिसका नतीजा केवल झारखंड के युवा भुगतेंगे। आप अपने लोगों को अधिकतम लाभ दे सकते हैं, मगर शत प्रतिशत लाभ नहीं दे सकते हैं। संविधान आपको रोक देगा। सरकारों को भी यह बात समझनी चाहिए, याद रखनी चाहिए, मगर सही बात कहने की कोई हिम्मत नहीं कर रहा। सरयू राय के इस बयान से जाहिर है कि एक तरफ वह 1932 का श्रेय babulal marandi को दे रहे हैं और 60-40 के बहाने hemant soren सरकार पर निशाना भी साध रहे हैं। भाजपा में वापसी की खबरों पर सरयू राय पहले भी कहते रहे हैं कि अगर आदमी और बाघ में आमना सामना हो जाए तो भला आदमी क्या करेगा, जो भी करेगा वो बाघ ही करेगा। उनका कथन बताता है कि जो करना है उनके मामले में वो भाजपा को ही करना है। लेकिन अगर भाजपा ऐसा नहीं करती, यानी उनकी वापसी नहीं होती, तो वे चाहेंगे कि कुछ ही इलाकों में सही लेकिन अपनी पार्टी को बीजेपी के विकल्प के तौर पर पेश करें, यानी भाजपा जैसी ही एक पार्टी, लेकिन भाजपा में आ गई बुराइयों से अलग। उनके भाषण में उनका जोर ईमानदारी और राजनीतिक शुचिता पर रहा। तो देश भर में बिना सांसदों और बिना जनाधार वाली पार्टियों को एनडीए में शामिल करने वाली भाजपा झारखंड में एक भी सीट खोने का रिस्क नहीं उठाना चाहेगी। ऐसे में भारतीय जनतंत्र मोर्चा के लोकसभा चुनाव में उम्मीदवार उतारने की घोषणा करके सरयू राय ने एक नपा तुला दांव खेल दिया है। अब इसका क्या असर होगा और कितना असर होगा, यह तो आने वाले वक्त के साथ ही स्पष्ट होगा। लेकिन धनबाद सीट पर बात करें तो पीएन सिंह को फिर लगातार चौथी बार टिकट मिलेगा या नहीं, यह भी वक्त पर डिपेंड करेगा। लेकिन वहां भाजपा का खेल खराब करने में क्रांतिकारी छात्र नेता jairam mahto भी कोई कोर कसर बाकी नहीं रखेंगे। jairam mahto अपनी सभाओं में पहले भी कह चुके हैं कि दामोदर और स्वर्णरेखा के इलाकों में वे इस बार अपनी नाव उतारेंगे और उसे पार भी लगाएंगे। jairam mahto फिलहाल जमशेदपुर, धनबाद, गिरिडीह और हजारीबाग लोकसभा क्षेत्र का लगातार दौरा कर रहे हैं। उनकी सभाओं में भारी भीड़ जुटती है। कड़ी धूप में और भारी बरसात में भी लोग उनका सुनने के लिए इंतजार करते हैं। जयराम अपने जोशीले भाषणों में झारखंडी हक हुकूक की बात करते हैं, सरकारी सेवकों को औकात में रखने की बात करते हैं, बाहरी लोगों को टारगेट करते हैं और hemant soren सरकार पर तीखे शब्द बाण भी छोड़ते हैं। लेकिन जयराम जिन मुद्दों को लेकर बढ़ रहे हैं, उनसे बीजेपी से ज्यादा चिंता झारखंड नामधारी दलों को होनी चाहिए। फिर भी 1932 का खतियान और बाहरी भीतरी का मुद्दा बाहरी भीतरी का मुद्दा एक ऐसा मुद्दा है जिसने भाजपा को सोचने पर मजबूर कर दिया है और यही कारण है कि झारखंड में 1932 पर आधारित डोमिसाइल बिल लाने वाले पहले मुख्यमंत्री babulal marandi की भाजपा में अध्यक्ष पद पर ताजपोशी हुई है। क्योंकि इस वीडियो में मैंने जिन तीन सीटों की चर्चा की, धनबाद, पलामू और चतरा, ये तीनों सांसद बिहारी हैं, सुनील सिंह, पीएन सिंह और वीडी राम। पशुपतिनाथ तो खैर धनबाद में ही पले बढ़े और उनका कर्म क्षेत्र यही रहा, लेकिन सुनील सिंह का चतरा से दूर दूर तक का नाता नहीं है और वीडी राम का पलामू से बस इतना ही नाता है कि वे छतरपुर से विधायक रह चुके राधा कृष्ण किशोर राधा कृष्ण किशोर के नजदीकी रिश्तेदार हैं। तो यह तो थी सियासी चर्चा। अब आते हैं इंद्र और नहुष की कहानी पर। सरयू राय ने जब कहा कि पीएन बाबू की मनोदशा इंद्र वाली हो गई है, तो सांसद पशुपतिनाथ सिंह ने कहा कि धनबाद के इंद्रासन पर कुछ लोग राजा नहुष की तरह कब्जा करना चाहते हैं। ऐसे लोग इंद्रासन पर कब्जा के बाद सप्तऋषि से पालकी ढुलवाते हैं। तो कथा सुनिए। पौराणिक मान्यताओं के अनुसार राजा दुर्वासा ने क्रोध में आकर इंद्रदेव को श्राप दे दिया था। इससे इंद्रदेव शक्तिहीन हो गए। असुरों ने इसका फायदा उठाया और स्वर्ग पर आधिपत्य जमाने की कोशिश करने लगे। इंद्र डरकर एकांत में जाकर छिप गए। इससे दैत्य स्वर्ग में जाकर उत्पात मचाने लगे। तब अन्य देवताओं को चिंता हुई। सभी देवता सप्तऋषियों के पास गए और इसका समाधान मांगा। उस समय धरती पर नहुष नाम का एक प्रतापी राजा हुआ करता था। सप्तऋषियों ने देवताओं से नहुष से मदद लेने के लिए कहा। सभी देवता नहुष के पास गए और स्वर्गलोक को असुरों से बचाने का आग्रह किया। नहुष बहुत तेजस्वी और प्रतापी राजा था। नहुष ने अपनी शक्ति के बल पर असुरों को स्वर्गलोक से खदेड़ दिया और वहां पर शांति कायम कर दी। यह देखकर सभी देवता प्रसन्न हो गए। जैसे जैसे समय बीतता गया, राजा नहुष खुद को तीनों लोकों का स्वामी समझने लगा। उसे अहंकार आ गया। उसे स्वर्ग लोक का आधिपत्य मिल गया तो काम वासनाओं में डूब गया। देवों और तपस्वियों से मनमानी भी करने लगा। उसके मन में इंद्र की पत्नी शची को लेकर भी बुरे ख्याल आने लगे। एक दिन नहुष ने अपने सेवकों से कहा कि शची को मेरे सामने पेश किया जाए। नहुष ने शची से कहा कि उसके पास इंद्र का आसन और सारी शक्तियां हैं, इसलिए अब तुम इंद्र की बजाय मुझे अपना पति स्वीकार कर लो। शची ने नहुष को मना कर दिया। वह मदद के लिए बृहस्पति के पास गई। नहुष को सबक सिखाने के लिए बृहस्पति को एक उपाय सूझा। उन्होंने शची को कहा कि वो जाकर नहुष से कहे कि अगर सप्तऋषि उसकी डोली उठाकर लाएंगे तो वह उससे विवाह कर लेगी। बृहस्पति के कहने पर शची नहुष के पास गई और अपनी शर्त रखी। नहुष के खुशी का ठिकाना न रहा। उसने तुरंत शर्त मान ली और शची से विवाह की तैयारी करने के लिए कहा।
नहुष ने तुरंत सप्तऋषियों को अपने दरबार में बुलाया और उन्हें डोली में बिठाकर शची के पास ले जाने के लिए कहा। सप्तऋषियों के पास नहुष का आदेश मानने के अलावा कोई चारा नहीं था। नहुष डोली में बैठ गया और सप्तर्षि अपने बूढ़े कंधों पर धीरे धीरे उसे शची के पास ले जाने लगे। ऋषि बहुत धीरे चल रहे थे, इससे नहुष को गुस्सा आ गया। उसने सप्तर्षियों से जल्दी जल्दी कहने को कहा, लेकिन उनकी गति नहीं बढ़ी तो नहुष ने क्रोध में आकर सबसे आगे चल रहे अगस्त्य ऋषि को लात मार दी। इससे सप्तऋषियों के सब्र का बांध टूट गया। उन्होंने डोली को वहीं पटका और नहुष को अजगर बनने का शाप दे दिया। इस तरह इंद्रलोक का राजा नहुष अपने अभिमान के चलते अजगर बनकर रह गया। हजारों साल बाद पांडवों ने नहुष को उसके शाप से मुक्ति दिलाई, फिर जाकर उसका उद्धार हुआ। तो पीएन सिंह और सरयू राय के बहाने आपने इंद्र और नहुष की कहानी भी सुन ली। इस वीडियो पर अपनी राय जरूर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक दीजिए इजाजत। धन्यवाद, नमस्कार।